हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आए हैं। इस डिज़ाइन को हम शर्ट में बनाएंगे। ये मेरे पास ऑल ओवर suit है और इसके अंदर मैं इस डिज़ाइन को बनाकर रेडी करूंगी और इसका लुक हम बिल्कुल बदल देंगे। तो लीजिए, इसके लिए पहले गले की कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने बुकरम ली है, बुकरम को मैंने फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे गले की चौड़ाई तीन इंच लगा लेते हैं और गले की लंबाई लगा लेते हैं छः और साढ़े छः के बीच में। अगर छोटा बच्चा है तो पाँच लगा लीजिए। इस तरह हम इसका बॉक्स बना लेते हैं और इसका गोल गला ड्रॉ कर लेते हैं। तो गोल गला ड्रॉ करने के बाद हमने नीचे की तरफ एक निशान लगाना है दो इंच का, और दो इंच का निशान लगाते हुए इसको हम एक इंच की पट्टी इस तरह बना देंगे। तो ये हमारा इस तरह का डिज़ाइन बन जाएगा। तो इस पट्टी को हमने इस तरह कट कर लेना है और अब इसको भी कट कर लेते हैं। तो ये हमारा गला कट गया है। अब हमने नीचे से आधा इंच छोड़ते हुए एक छोटा सा बुकरम का पीस बीच में से निकाल देना है। तो इस तरह गले की कटिंग हो जाएगी। ये जो बीच में से पीस निकाला है हमने, ये हमने एक पैर का ही निकाला है। तो अब हम इसको कपड़े पे जोड़ लेंगे। बीच का गैप हमने रखते हुए छः इंच इसको हमने इस तरह जोड़ लेना है और इस तरह साइड से कपड़े को कट कर देना है आधा इंच कपड़ा छोड़ते हुए, और बाकी के कपड़े को हम इस तरह कट लगाते हुए फोल्ड कर लेंगे इस तरह। तो इसको हमने इस तरह फोल्ड कर लेना है। फोल्ड करने के बाद आप सेंटर का निशान बनाइए। लीजिए, फोल्ड ये हो गया है। अब हम इसको इस तरह फोल्ड करके सेंटर का निशान लगा लेंगे और अब हम शर्ट का पीस लेते हैं। ये मैंने शर्ट का फ्रंट पीस लिया है और इसको इसके ऊपर रखते हुए पहले सिल लेंगे। सबसे पहले मैं टॉप स्टिच लगाती हूँ ताकि गला हमारा टेढ़ा ना हो। अब हम मिडल से इसको सिल लेते हैं। बीच में सेंटर रखते हुए हमने सेंटर से सेंटर मिला के इसको पहले सिल लेना है। ये जो बीच का कट है पहले मैं इसको सिल रही हूँ और यहाँ पे जो सिलाई करनी है वो बुकरम के नीचे करनी है, बुकरम के ऊपर बिल्कुल नहीं करेंगे। इसके साथ साथ सिलाई को हम इस तरह चला देंगे। अब सिलाई लगाने के बाद हमने इसको कपड़े को बीच में से कट कर देना है। कट करके हम इसकी जो गोलाई है इसमें छोटे-छोटे नोचीस लगा देंगे। नोचीस हम इसलिए लगाते हैं कि गला हमारा अच्छी तरह फोल्ड हो जाए और नीचे के हिस्से में भी कट लगाते हुए हम इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और कॉर्नर को अच्छी तरह आपने निकाल लेना है। इस तरह कोई भी पेन या पेंसिल की हेल्प से इस तरह निकाल लीजिए और इसको इस तरह ऊपर की तरफ टॉप स्टिच करते हुए एक बार हम सिल देंगे, बाद में हम इसको तुरपाई कर देंगे। तो लीजिए, गला हमारा इस तरह बन गया है। अब इसके ऊपर हम एक ड्रॉ करेंगे निशान को। इस तरह हमने इसको फोल्ड कर लिया है सेंटर में से और ऊपर की तरफ से हम पंद्रह से सोलह इंच का निशान लगा लेंगे। या तो आप पंद्रह लगा लीजिए या फिर सोलह, पंद्रह इंच भी सफिशिएंट रहेगा। अगर किसी बच्चे के लिए बना रहे हो तो बारह से तेरह इंच लगाएंगे। तो इस तरह हम इस निशान को इस तरह हल्का सा वी में घुमाएंगे। देखिए, नीचे से हल्की सी गुलाई देते हुए ऊपर की तरफ हम इसको वी में लेकर आएंगे और ये जो निशान है हमने गले से एक इंच छोड़ के लगाया है।
तो देखिए इस तरह हमने लगा लिया है और ये जो निशान है हमारा दो इंच हमारी frill लगनी है तो दो इंच हमारा मोढे के अंदर अंदर होना चाहिए। तो हमने इस तरह इसको डार्क कर लिया है निशान को। अब हम इसे पलटी करके टैप कर लेंगे दूसरी साइड। तो टैप करने की वजह से दूसरी साइड हमारा ये डिज़ाइन आ जाएगा। तो देखिए इस तरह ये निशान हमारा ड्रॉ हो गया है। अब हम इसको डार्क कर लेते हैं ताकि जो frill लगाएं उसमें बिल्कुल भी अनइक्वल ना हो। तो लीजिए ये हमारा इस तरह ड्रॉ हो गया है। अब आप इसे साइड में रख दीजिए और यहाँ पे हमने कपड़ा लिया है ढाई इंच चौड़ी पट्टी और यहाँ पे मैंने दो पट्टियाँ ले ली हैं। इस पट्टी की एक की लंबाई तकरीबन तीस इंच थी, मैंने दो जोड़ ली हैं ताकि frill कम ना पड़े। अब हमने इसको इस तरह स्टिच कर लिया है और जोड़ लिया है। अब हम इसकी frill बनाएंगे। Frill बनाने के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है, इसको साइड से फोल्ड करना है। इस तरह हमने बिल्कुल बारीक फोल्ड करना है। यहाँ पे सिलाई जो लगाएंगे बाहर की तरफ मोटी नहीं लगानी है बिल्कुल भी, बिल्कुल पतली सी सिलाई लगानी है। तो इसको पहले हम फोल्ड कर लेंगे। लीजिए ये हमारी पट्टी रेडी हो गई है। इस तरह पट्टी रेडी करने के बाद हम शर्ट का पीस लेते हैं जिसके ऊपर हमने इसको जोड़ना है। तो यहाँ पे मैंने एक इंच कम कर दिया है, ये पंद्रह इंच रख लिया है मैंने। थोड़ा सा मुझे लंबा लग रहा था क्योंकि दो इंच नीचे की तरफ frill भी जाएगी। तो अब यहाँ पे इसको जोड़ना शुरू करेंगे। अब हमने frill को साइड से, यहाँ पे देखिए frill हमारी दो इंच की रेडी हुई है। अब हमने frill को ऐसे ही जोड़ना है। यहाँ पे हमारा साइड से इंटरलॉक वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके ऊपर हम lace लगाएंगे। कपड़े को हमने इस तरह सीधा रखा है, सीधा रखते हुए इस तरह फोल्ड करेंगे। बिल्कुल जरा जरा से हमने इसके अंदर प्लेट्स देने हैं, बहुत चौड़े प्लेट्स बिल्कुल नहीं देने हैं, थोड़े छोटे छोटे प्लेट्स देंगे। तो इस तरह प्लेट्स देते हुए हम इसको जोड़ लेंगे। आप देख ही सकते हैं मैं इस तरह सुई की हेल्प से बिल्कुल बारीक बारीक प्लेट्स लगा रही हूँ और फिर इसको हम इस तरह जोड़ देंगे। जहाँ जहाँ पे हमारा निशान है वहीं वहीं पे हमने इसको सिलना है। और यहाँ पे जो कपड़ा है साइड की तरफ बिल्कुल थोड़ा सा ही छोड़ेंगे ताकि इसके ऊपर जो lace है इसको कवर कर ले। तो मैं निशान के ऊपर ऊपर इसको सिलते हुए आपको दिखाऊंगी। अब लीजिए frill हमारी इस तरह बन गई है। मैं लास्ट में इसको दो से तीन प्लेट्स डाल के कंप्लीट कर देती हूँ। और ऊपर की तरफ जब जहाँ पे हमने सिलाई तीरा जोड़ना है वहाँ पे आधा इंच हम चुनर नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। तो लीजिए frill हमारी इस तरह जुड़ गई है। लास्ट में इसको सिलाई करके बंद कर देंगे ऊपर की तरफ से। तो लीजिए frill हमारी लग चुकी है इस तरह। बहुत ही बढ़िया इसमें प्लेट्स आए हैं। इसको मैंने प्रेस कर लिया है। अब इसके ऊपर हम एक lace जोड़ देंगे, उसकी वजह से ये जो गला है बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा। इस तरह मैंने फ्लावर वाली lace ली है। Lace आप कोई भी ले सकते हैं, स्क्वायर में भी ले सकते हो। इसको हम इसके ऊपर रखते हुए पहले एक साइड से जोड़ देते हैं। इसके ऊपर हम सिलाई डबल करेंगे। तो मैं एक साइड से सिल रही हूँ क्योंकि जो नीचे का कपड़ा है वो भी हमने कवर करना है, वो बिल्कुल भी दिखना नहीं चाहिए बाहर की तरफ। इस तरह जैसे जैसे हमने गोलाई में frill लगाई है सेम उसी तरह lace को रखते हुए हमने सेम अटैच कर देना है।
अब इसके ऊपर हम सिलाई को डबल कर देते हैं ताकि ये पक्की हो जाए और नीचे का कपड़ा भी हमारा ना दिखे। तो लीजिए, गला हमारा बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही सुंदर ये गला बना है। यहाँ पे हम मोती लगा देंगे। यहाँ पे आप कोई लूप वगैरह भी लगा सकते हो, बटन लगा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे मोती अटैच करूँगी। मैंने वाइट कलर के मोती लिए हैं। मोती का साइज़ बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, इस तरह मीडियम से साइज़ का मोती हम इसके अंदर लगा देंगे। तो लीजिए, मोती लगाने के बाद आप गले की लुक देख सकते हैं कितना सुंदर ये बन गया है। आप किसी भी ऑल ओवर suit में, प्लेन suit में बनाइए तो आपके suit की ग्रेस बहुत अच्छी हो जाएगी। अगर आप कोई फ्रॉक बनाना चाहते हो तो अपर पार्ट के ऊपर भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जैसे कि आजकल नायरा कट कुर्ता चल रहा है, उसकी ऊपर वाले हिस्से में बॉडी में आप ये वाला डिज़ाइन बनाइए, बहुत ही ग्रेसफुल बनता है। मैंने इसको ट्राई भी किया है। आपको अगर हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक कमेंट ज़रूर छोड़िए कि आपको हमारे वीडियो लगते कैसे हैं। Thank you for watching.